वक्त पर EVM में गड़बड़ी होना ये दर्शाता है कि आप जनता के इस कीमती समय को लेकर कुछ नहीं सोचते हैं। जनता सुबह से लाइन में लगी रहती है कि वोट डालकर।
साफ तौर पर दर्शाता है। और यहाँ पर एक और चीज़, जिस तरीके से यूपी की सत्रह आरक्षित सीटें हैं उनमें से एक nagina है, वो दोनों जो ये बातें हैं ये साफ तौर पर दर्शाती है यहाँ पर कि मुस्लिम समुदाय और साथ में दलित समुदाय की जो यहाँ पर संख्या है वो बेहद अच्छी खासी, और खासतौर पर दलित समुदाय की संख्या यहाँ पर आधे से।
next9news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अबरारुल हक रहमानी। दर्शकों, उत्तर प्रदेश की कई सीटों पर EVM को लेकर जो गड़बड़ी की खबरें आ रही है उसमें एक और कड़ी जुड़ गई है। दरअसल चंद्रशेखर आज़ाद ने nagina seat को लेकर अपनी नाराज़गी जाहिर की है और वहां पर इलेक्शन कमीशन की तैयारियों को लेकर के भी कई बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं। उन्होंने साफ तौर पर इस बात को कहा है कि कई ऐसे बूथ हैं जहां पर घंटों तक जो है EVM जो है बंद पड़ी रही, ख़राब रही और जाहिर सी बात है कि उससे कहीं ना कहीं वोटों का नुकसान जो है वो उन्हें झेलना पड़ सकता है। हालांकि उन्होंने उस जो है बूथ संख्या का भी जिक्र किया जिस पर जो है भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार हैं वो मजबूत स्थिति में। कुल मिलाकर के उन्होंने ये बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं और सुबह से ही लगातार हम इस बात को लेकर आप तक खबरें पहुंचा रहे हैं कि EVM की गड़बड़ी एक बड़ा मुद्दा फिर से बनता चला जा रहा है। हालांकि लोकसभा चुनाव का ये पहला चरण है, उत्तर प्रदेश की आठ ही सीटों पर इस समय मतदान हो रहे हैं, उसके बावजूद भी रामपुर, कैराना, सहारनपुर ये अब और इसमें एक कड़ी और जुड़ गई है nagina seat की। इन तमाम सीटों पर EVM बंद पड़ने की जो खबरें आई है दर्शकों, ये काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाली है। आइए न्यूज़ रूम में समझते हैं जो सहयोगी इस समय लगातार वो खबरें आप तक पहुंचा रहे हैं खंगाल करके आखिरकार उत्तर प्रदेश की इन आठ सीटों का माजरा किस तरीके से बदलता नजर आएगा और ख़ासकर nagina seat जिस पर सभी की नज़रें टिकी है, chandrashekhar azad जो कि बीते आठ दस वर्षों से लगातार दलित समाज में अपनी एक राजनीतिक जो है जगह तलाश रहे हैं, वो लगातार इस समाज को लेकर के अपने पक्ष को खुले तौर पर रखते हुए नजर आते हैं, सड़कों पर लड़ाई लड़ते हुए देखे जाते हैं। उसके बाद क्या अब जनता उनको अपना नेता जो है वो तस्लीम करने वाली है, जनता क्या उनको अपना नेता स्वीकारने वाली है? इन्हीं तमाम मामलों पर विस्तार से आज हम चर्चा करेंगे दर्शकों के आखिरकार nagina seat को लेकर के जो चंद्रशेखर आज़ाद ने तमाम आरोप लगाए हैं, इन आरोपों को लेकर के क्या जो प्रशासन है वो गंभीर होगा और ख़ास तौर से मात्र nagina seat ही नहीं दर्शकों, बल्कि कई सारी ऐसी सीटें हैं जिसको लेकर के ठीक इस तरीके की ही स्थिति जो है वो देखने को मिली है। नाज़मीन से समझते हैं कि आखिरकार nagina seat पर जो इस समय की खबरें आ रही है, बड़ी मतदान के दौरान जिस तरीके से EVM मशीनें बंद पड़ गई हैं, क्या इससे जो है वोट प्रतिशत पर एक बड़ा गहरा असर नहीं पड़ेगा, चूँकि तमाम लोग जो इस समय लाइनों में खड़े होंगे धूप की इस तपिश में, वो अपने घरों को वापस लौट जाएंगे। तो इस बात को लेकर के chandrashekhar azad की ये जो नाराज़गी है इसको कितना जायज़ समझते हैं और इसको किस तरीके से?
देखिए, सबसे पहली बात है तो बिल्कुल यहाँ पर फ़र्क पड़ता हुआ तो ज़रूर नज़र आएगा। EVM में गड़बड़ी की शिकायत यहाँ पर हर बार चुनाव में देखी जाती है। विपक्षी पार्टियां यहाँ पर ये दावा करती हैं कि EVM में गड़बड़ी पाई जाती है, उसकी सुरक्षा के इंतज़ाम कैसे किए जाएंगे। एक मशीन है वो कभी भी ख़राब हो सकती है, लेकिन इसके इंतज़ाम भी होने चाहिए कि आखिरकार ऐसे वक्त पर EVM में गड़बड़ी होना ये दर्शाता है कि आप जनता के इस कीमती समय को लेकर कुछ नहीं सोचते हैं। जनता सुबह से लाइन में लगी रहती है कि वोट डालकर अन्य कामों पर जाएं, लेकिन देखने को ये मिलता है कि EVM में गड़बड़ी पाई जाती है, घंटों इंतजार किया जाता है। कभी-कभी तो ये भी देखने को मिलता है कि उस पोलिंग बूथ पर कुछ समय के लिए चुनाव रोक भी दिए जाते हैं, वोट डालने से मना भी कर दिया जाता है, जिसका असर खास तौर पर पड़ता ही है। और यही असर पड़ाने के लिए कहीं ना कहीं ये भी देखा जाता है कि जानबूझकर भी EVM में गड़बड़ी करवाइयाँ जा, करवाई जाती हैं।
अच्छा नाज़रीन, chandrashekhar azad ने इस बात का भी जिक्र किया है कि कई लोगों को वोट डालने से रोका जा रहा है, यानी कि कुल मिलाकर पुलिस प्रशासन पर वहाँ पर जो सुरक्षाकर्मी है उन पर भी आरोप जो है मढ़ दिए हैं और इस तरीके के आरोप लगातार जो है कई सीटों पर लगाए जा रहे हैं। यही आरोप जो है रामपुर की एक सीट को लेकर के, जब माफ माफ़ कीजिए, रामपुर की एक बूथ को लेकर के भी आया था कि वहाँ पर भी जो है विशेष जो वर्ग के लोग हैं उनके साथ ज़्यादती की जा रही है या फिर उनको वोट डालने से रोका जा रहा है। तो इस तरीके की खबरों का आना और हर चुनाव में आना, बाई इलेक्शन बाई इलेक्शन में भी ठीक यही स्थिति देखने को हमें मिली थी। तो क्या इस बार भी विपक्ष क्या इस बात को जो कह रहा है इसको गंभीरता से लेना चाहिए या फिर ये एक तरीके की ढाल के तौर पर जो है इस्तेमाल किया जाता है इस तरीके के बयान?
देखिए, ये मुद्दा ही गंभीरता से लेना चाहिए, क्योंकि ये ऐसे मुद्दे हैं जो सीधे-सीधे तौर पर वोट पर असर पड़ेगा, पार्टियों पर असर पड़ेगा। यहाँ पर आपने nagina seat को लेकर जिक्र किया कि EVM में गड़बड़ी भी पाई गई और वहां पर लोगों को रोका गया। रामपुर का जिक्र करते हुए नजर आए। यहाँ पर कैराना की बात कर लें तो कैराना सीट पर भी यही तस्वीरें देखने को मिली हैं कि एक समुदाय के कुछ लोगों को रोकने की कोशिश की गई है। अधिकारी वहां पर सुरक्षा के इंतजाम देखते हुए नजर नहीं आ रहे। अधिकारियों की बात करें तो वो खुद रोकते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो साफ तौर पर जाहिर हो रहा है कि आज भी क्या उत्तर प्रदेश में भेदभाव की राजनीति की जाती है? क्या आज भी समुदाय के नाम पर वोट डालने के लिए देखा जाता है कि अगर वो वोट डालने गया है, क्या यहाँ पर ये पहले से ये चेक किया जा रहा है कि, कि वो समुदाय उस पार्टी को वोट डालता हुआ नजर आएगा तो इसे पहले से रोक लिया जाए ताकि यहाँ पर उनका वोट प्रतिशत बढ़ता हुआ दिखाई दे और जिस पार्टी को वो वोट डालने जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं उस पार्टी को वोट ना डाल सके। कई बार तो फर्जी वोटर की भी खबरें सामने आती हैं कि वो यहाँ पर आईडी लेकर आते हैं फर्जी, वो वोट डालते हुए नजर आते हैं। तो कई ऐसी खबरें चुनाव के दौरान आती हैं और इन्हीं पर ही संज्ञान लेना चुनाव आयोग की जिम्मेदारी बन जाती है। लेकिन चुनाव आयोग की तरफ से सिर्फ ये कहा जाता है कि EVM से चुनाव होना और चुनाव के मद्देनजर कड़े इंतजाम हम हमेशा से करते हुए आए हैं।
बिल्कुल दर्शकों, ये तमाम गंभीर सवाल हैं। अक्षय मेरे साथ समझते हैं कि आखिरकार nagina seat की जो इस समय स्थिति है या फिर चंद्रशेखर आज़ाद जो तमाम आरोप लगा रहे हैं, क्या चंद्रशेखर आज़ाद ने जितनी मेहनत की है, लगातार वो हर इलाके में जाकर, हर गांव मोहल्ले में जाकर के अपने लिए जो है जनता को अपने साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे थे, क्या आज का वो दिन खास हो सकता है जब चंद्रशेखर आज़ाद जो कि लगातार 10-12 वर्षों से एक समाज के जो है अंदर अपनी वो राजनीतिक जगह तलाश रहे हैं, क्या उनको इस बार वो समाज अपना नेता मान लेगा? और साथ ही EVM वाले मुद्दे पर भी अपनी राय।
देखिए बिल्कुल यहाँ पर अगर चंद्रशेखर से शुरुआत की जाए तो संभावना इसकी प्रबल है, क्योंकि 2019 के जो आंकड़े आए थे नगीना के या जो परिणाम थे उन पर अगर आप गौर करेंगे तो जो भाजपा प्रत्याशी थे उन्हें वोट सबसे ज्यादा मिले थे, लेकिन गठबंधन उस वक्त जिस तरीके से सपा बसपा का था तो वोट संयुक्त होने से, वोट एकीकृत होने से यहाँ पर जीत गठबंधन को नगीना में मिल गई थी और वो साफ तौर पर दर्शाता है। और यहाँ पर एक और चीज, जिस तरीके से यूपी की सत्रह आरक्षित सीटें हैं उनमें से एक नगीना है, वो दोनों जो ये बातें हैं ये साफ तौर पर दर्शाती है यहाँ पर कि मुस्लिम समुदाय और साथ में दलित समुदाय की जो यहाँ पर संख्या है वो बेहद अच्छी खासी, और खासतौर पर दलित समुदाय की संख्या यहाँ पर आधे से भी लगभग ज्यादा है, जो कुल मिलाकर पूरी निर्णायक भूमिका अदा करता है। ऐसे में चंद्रशेखर आजाद जिस तरीके से लगातार ही वो दलितों की आवाज उठाते नजर आते हैं और केवल नगीना तक ही नहीं, यहाँ पर पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं देख लेंगे, उत्तर प्रदेश तक भी सीमित नहीं है, दिल्ली में भी अगर कुछ मामला होता है तो दिल्ली आ पहुंचते हैं। तो कुल मिलाकर के चंद्रशेखर आजाद खुद को यहाँ दलित समुदाय के बीच और भी ज्यादा मजबूत और भी ज्यादा स्थापित करना चाहते हैं। एक वक्त में जो कद यहाँ पर काशीराम का रहा है, जो कद यहाँ पर मायावती का रहा है, जो हालांकि कुछ हद तक बीते 10 से 15 सालों में गिरा है, अब वहां और उसे और भी ज्यादा मजबूती के साथ चंद्रशेखर आजाद यहाँ पर आना चाहते हैं।
अच्छा, एक सवाल ये रहेगा कि मायावती को लेकर के ये लगातार बातें कही जा रही थी कि बीएसपी ने वहां पर ऐसे प्रत्याशी को उतारा है जो जीतने का दावेदार ही नहीं है, और ऐसे में कहीं ना कहीं इसको इस बात से भी जोड़ा जा रहा है कि मायावती ने जो है चंद्रशेखर आज़ाद का कहीं ना कहीं समर्थन किया और कमज़ोर प्रत्याशी को वहां उतारा है। क्या ये भी एक बड़ा फैक्टर उनकी जीत में बन?
बिल्कुल, यहाँ पर देखिए बड़ा फैक्टर ये बन सकता है। मायावती का अगर आप गौर करेंगे तो कई ऐसी सीटें हैं मायावती की या कई सीटें ऐसी हैं जहां पर मायावती ने, बसपा ने जो प्रत्याशी उतारे हैं वो दोनों तरफ का गेम बिगाड़ते नजर आ रहे हैं। यहाँ पर आपने नगीना का जिक्र किया, नगीना के ही पास अगर पड़ता है, ज्यादा दूरी नहीं है अगर आप वैसे देखें यहाँ कैराना की, कैराना से जिस तरीके से इंडिया गठबंधन से उम्मीदवार इकरा हसन है, कैराना संसदीय क्षेत्र पर आप गौर करेंगे यहाँ पर तो मुस्लिम मतदाताओं की संख्या यहाँ पर अच्छी खासी है और उसके बाद आते हैं यहाँ पर गुर्जर, राजपूत और यहाँ पर जाट मतदाता। वहीं यहाँ पर इकरा हसन के बाद प्रदीप चौधरी मौजूदा सांसद जो है वो भाजपा एनडीए गठबंधन के उम्मीदवार है, लेकिन मायावती ने वहां पर श्रीपाल राणा को टिकट दिया, यानी कि राजपूत समुदाय से आने वाले एक नेता को यहाँ पर अपना उम्मीदवार बनाया है। और उत्तर प्रदेश में खास तौर पर पश्चिम उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से राजपूत समुदाय की नाराजगी बन रही है, उसमें एक प्रमुख कारण ये भी है कि उनके चेहरा उनके चेहरों को, उनके नेताओं को यहाँ पर कम टिकट दिए गए, ये बात कही जा रही है। वहीं मायावती ने जिस तरीके से श्रीपाल राणा को कैराना में उतारा है, उन्होंने पूरी तरीके से बीजेपी की स्थिति और भी ज्यादा कमजोर कर दी। वहीं अगर नगीना में देखेंगे तो जो नगीना में प्रत्याशी मायावती ने उतारा है बसपा ने, वो कुल मिलाकर के यहाँ पर यही नजर आ रहा है कि chandrashekhar azad को उनके उतरने से काफी यहाँ पर फायदा होने की संभावना है।
बिल्कुल दर्शकों, कुल मिलाकर कहा जाए EVM को लेकर के मामला एक बार फिर से गर्मा गया है। उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से कई सीटों को लेकर के स्थिति यहाँ पर अब गंभीर बनी हुई है, chandrashekhar azad की बात करें या फिर और कई बड़े चेहरों की बात करें, वो इस पूरे मामले को लेकर के अब पूरी तरीके से सक्रिय हो गए हैं। और मात्र एक सीट नहीं बल्कि लगभग आप कह सकते हैं कि आठ सीटों में से कई ऐसी सीटें हैं जिन पर हालात जो है वो बिल्कुल इस तरीके के नजर आ रहे हैं। लेकिन chandrashekhar azad ने ये जो आरोप लगाए हैं या नाराजगी अपनी जाहिर की है, इसको लेकर के प्रशासन का क्या रवैया होता है और आज पूरे दिन में जो भी अपडेट रहेंगी इस पूरे जो है आठ सीटों को लेकर के, वो लगातार हम आप तक जो है पहुंचाते रहेंगे। जुड़े रहिए NEXT9NEWS के साथ।